बिसमिल्यारमाईरहीम, असलावलेकु विवर्स, आप सुब कैसे हैं, उमीद है कि आप से बच्छी होंगे, अलहम्दुल्ला मैं भी अच्छी हूँ, तो यह वाद आजकल समर सीजन चल रहा है और बहुत तरह के समर ड्रिंग्स आजकल पिए जा रहे हैं, तो समर ड्रिंग्स बहुती फैदेमंद होता है फालसा, इसको ऐसे भी खाया जाता है और अगर आपका शेर्बत बना करके पिए, तो वह बहुती टेस्टी और हल्दी होता है, तो इसके लिए मैंने यह ले लिए, 100 ग्राम फालसे है इसको दूँ करके रिक्तम साफ करके रख लिया है, और टेस चार पालसे हम इसमें डाल देंगे, और यह है 1.5 टी स्पून काला नमक, यह हम डाल देंगे, और टेस्ट के गॉडिग हम शक्कर ले ले लेंगे, तो हम 4 से 5 चमश शक्कर ले रहे हैं, टी स्पून, और आपको अगर कम मीठा पसंद दे तो आप कम डालें और ज्यादा पस ठीज़बू भी आ जाती हो, टेस्ट भी इसका और दुबना हो जाता है, अगर आपके बस तरेश हो तो आप फ्रेश डाल सकते हैं, तो आप इसमें डालेंगे 3 ग्लास पानी हम डालेंगे, तो पाले ठोड़ा कम पानी डालेंगे, इसको ब्लेंड करेंगे, उसके बाद हम देखिए यह उने प्लेंड कर लिया और ये एकदम महीन सा को पीस लिया तो इसमें कुछ पी होते हैं तो हम चान लेंगे आप इसमें पानी और आट करेंगे तो देखिए अब हमने इसमें और पानी एड़ कर लिया है और अब हम इसको चान लेंगे तो हम इसको एक चंडा लेंगे और एक बोल लेंगे इस तरह से हम इसको डालके अच्छी तरह से चान लेंगे ताकि इसमें जो सीट्स हैं मोटे मोटे से वो इसमें सब चंड जाए तो विवर्स सबसे पहला काम तो आप लोग मुझे सब्सक्राइब करें लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें और दुआ हैं मुझे याद रखें और अच्छे अच्छे कमेंट्स दें मेरी वीडियो को फूलो अच्छिया करें तो देखी कि मैंने सारा शर्वत चान लिया है और इसमें जो मोटा पार्ट था और सीट से इसमें और जो मोटा-मोटा सा पार्ट से सारा निकल गया है तो अब हम इसे अलग रख देते हैं तो आप देख सकते हैं कि मिंटो में ये बहुत ही मज़ेदार सा हेल्दी और टेस्टी फालसे के शुर्वत बनके रेडी हो चुका है तो अब हम इसे गिलास में डाल देते हैं तो अब हम सबसे पहले इसमें डाल देते हैं बरफ अब हम इसमें डालेंगे उपर से शर्वत तो देखिए इसका कलर भी कितना प्यारा सा लग रहा है ये पीने में भी उत्तही टेस्टी और हेल्डी का हेल्डी होता है तो वीवर्स उमीद है कि आप सबको मेरी आज की रेसीपी पसंद आई होगी अगर मेरी रेसीपी आप सबक करें दूआ मुझे याद रखें अच्छे एच्छे कामेंट्स से मेरी वीडियो को फूल वाच हिया करें तो अब हम इसमें फोड़ी पी बरफ को और इसमें एट कर देते हैं उपर से तो समर सीजन में ये सब डिंग्स बहुत ही हिल्दी और टेस्टी लगते हैं तो देखिए ये किता मज़ेदार सा कलर फूल सा ये शर्बत बनके रेडी हो चुका है तो चलिए अब हम इसे पीते हों इंज्वाइ करते हैं और आप सब भी इसी तरह से शर्बत बनाएं और पीएं अपने महमानों को पिलाएं घर में अपनी फानली को पिलाएं खुद प करें तो फिर मिलेंगे अगली एक मज़दार सी रसीपी के साथ अब तक के लिए अलाह आफीस